के सिंह जी का यह मानना है कि राजनीति में पॉलिटिशियंस के अलावा प्रोफेशंस प्रोफेशनल आने, आने चाहिए। लेकिन सर फिर योगी जी का, मोदी जी का, राहुल गांधी, अखिलेश यादव का क्या होगा? ये तो पुराने राजनीतिज्ञ हैं। आप इन्हीं की एंट्री आप बैन कर देंगे राजनीति में अगर।
देखिए, ऐसा ऐसा है ऐसा है कि आप जब तक कोई काम नहीं करेंगे तो आप कैसे समझेंगे?
जी।
और इसीलिए विकृति तभी आती है जब आप सोचते हैं कि ये दुनिया जो है सिर्फ politics के अंदर ही सीमित है। ऐसा नहीं है। आपको उनकी भी बात समझनी पड़ेगी। नहीं तो होता क्या है, अच्छा हाँ भाई काम हो जाएगा तुम्हारा, कोई कोई घबराने की बात नहीं है। उसके बाद बैठ गए, काम हुआ कि नहीं हुआ आपको पता ही नहीं है। उसकी दिक्कत क्या है वो त, तब तक वो ठीक है जब तक वो वोट दे रहा।
जी।
अब ये अगर आप किसी भी प्रोफेशन से निकल कर आते हैं तो आपने एक अलग दुनिया देखी है, वो जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ आता है और आप उसको लेकर आगे चल सकते हो कि उसको कैसे आगे करना है, ठीक है गलत है जो भी है।
हम्म।
और आपकी मानसिकता देखिए क्या होता क्या है, तो एक कार्यकर्ता जो है वो नीचे से जो शुरू करता है उसके कुछ प्रतिद्वंदी होते हैं। वो सोचता है कि कैसे मेरे को आगे जाना चाहिए, किसी की टांग खींचता है, किसी के सिर के ऊपर से कूद के ऊपर बढ़ता है, एक पद मिलता है।
हम्म।
फिर आगे बढ़ने के लिए उसको यही करना पड़ता है और कहीं ना कहीं उसके सिस्टम के अंदर ये बैठ जाता है कि मुझे थोड़ा कुटिल होना चाहिए, मुझे थोड़ी अ, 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 लोगों को आपस में लड़ा देना चाहिए ताकि मैं निकल जाऊं। ये मनोवृत्ति हो जाती है। आप किसी प्रोफेशन में अगर हैं तो इतनी ज़्यादा चीज़ वहाँ पे नहीं होती है। आज मैं ये कहूँ कि ये पॉलिटिकल सिस्टम जिसको हम बोलते हैं, कुछ politics हर जगह होती है, हर ऑफिस में होती है, हर जगह होती है। लेकिन अ, आप इस तरीके से नहीं अ, पलते बनते। आप फिर भी आपको पता है कि हाँ ये प्रोफेशन है, इसमें मैं इस तरीके से मेरी आय है, ये फिक्स वो है, ये मेरे खर्चे हैं। politics में चीज़ अलग हो जाती है। आपको टारगेट दिए गए हैं, आपको टारगेट मीट करने हैं। आप हर एक आदमी तो धनाढ्य नहीं होता है, कहाँ से पैसे लाएगा वो?
हम्म।
तो कहीं ना कहीं एक तरह से इसका एक दुष्प्रभाव पड़ता है। और इसके अंदर, इस सोच के अंदर अगर आप कुछ लोगों को लेंगे जिनका politics से कोई सरोकार नहीं रहा, मुझे लगता है कि अच्छाई होगी, सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ अच्छा होगा।
हम्म।
तो ये मेरा विचार था उस टाइम पर। politics में जाने का विचार नहीं था। वो तो जब लोग बागों ने चैलेंज करना शुरू कर दिया, पहले आप जाके दिखाइए इस दलदल में, मैं कहा अच्छा ठीक है देखते हैं। फिर पॉलिटिकल पार्टीज बुलाने लगी और फिर अ, अ, अलग-अलग तरीके से भारतीय जनता पार्टी से मिलाप हुआ और मुझे लग
आपको सीधे मोदी जी ने बुलाया या भारतीय जनता पार्टी के संगठन ने बुलाया बीजेपी जॉइन करने के लिए?
नहीं, बहुत लोग थे, बहुत लोग थे अलग-अलग संगठनों से। और फिर मुझे लगा कि जो मैं चाह रहा हूँ अगर politics के अंदर, तो एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसकी विचारधारा राष्ट्रीयता की है, राष्ट्र सर्वोपरि की। ऐसा नहीं है कि दूसरों की नहीं है, लेकिन शायद इस पार्टी के अंदर ये ज़्यादा प्रबल है। अ, कांग्रेस के साथ मैंने आपको बताया, यूपीए के साथ मेरा एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा नहीं था।
अच्छा नहीं रहा।
बाकी सब प्रादेशिक रीजनल पार्टीज थी। कम्युनिस्ट पार्टी को मैं नेशनल पार्टी नहीं मानता, वो उनका दौर ख़त्म हो गया।
हुँ।
उनकी सोच अभी भी अ, जिस सोच विचार से वो करते हैं, कई बार वो देश के लिए ठीक नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी में आया और फिर मुझे बोला गया कि आपको चुनाव लड़ना पड़ेगा। कभी ज़िंदगी में चुनाव लड़े लड़े ही नहीं है, तो एक अपने आप के अंदर एक और चुनौती थी। खैर एक दिन अलग-अलग जगह के बारे में बातचीत हुई और एक दिन होलिका दहन वाले दिन रात को घंटी बजी, फ़ोन की और दूसरी तरफ जो भी थे उन्होंने कहा मोदी जी आपसे बात करें।
जी।
मोदी जी ने कहा हमने, हम सब ने फैसला किया कि आप गाज़ियाबाद से लड़ेंगे। मैं कुछ सेकंड तो बोला नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं था कि गाज़ियाबाद जाना पड़ेगा। तो मैंने कहा पर आ, मैं कुछ ज़्यादा जानता नहीं गाज़ियाबाद। उनका देखिए फैसला हो चुका है। मैंने कहा ठीक है, मैं जाकर देख के आता
आपके मन में ये बात नहीं आई कि जिस जगह से आपको चुनाव लड़ाने की बात चल रही है, वहाँ से Rajnath Singh जैसा बड़ा नाम सांसद था और Rajnath Singh का टिकट कटेगा, आपको टिकट मिलेगा, Rajnath Singh आपसे नाराज़ तो नहीं हो जाएँगे?
नहीं, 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 ऐसा नहीं।
ये बात नहीं आई आपके दिमाग में?
वो
या ऊपर सब कुछ सेट था?
वो कुछ था पता कि यानी कि जिस तरह चीज़ें चल रही थी, तो ये पता था कि Rajnath Singh जी लखनऊ जाएंगे, लखनऊ अपनी सीट बदलना चाहते हैं।
जी। अपनी सीट बदलना चाहते हैं।